हलो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Neuralink के शो एंड टेल इवेंट के बारे में जी हाँ Neuralink ने आज अपने शो एंड टेल इवेंट में लेटेस डवलप्मेंट जो की उनकी ब्रेन इंप्लेंट चिप जो बना रहे थे जिसके बारे में उन्होंने आउंजमेंट की थी उसके बारे में भी बताया और कंपनी बहुत सारी जो डवलप्मेंट कंपनी में हुई है पिछले एक साल में उसके बारे में Elon Musk ने Neuralink में जितनी भी डवलप्मेंट उसके बारे में बताया तो इस वीडियो में मैं आपको ब्रीफ में बताने वाला हूँ Neuralink के इन अपडेट्स के बारे में मेरा नाम है भवी और अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर आएंगे तो प्लीज मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजेगा यह वीडियो कर आपको अच्छा लगे तो इस वीडियो को आप लाइक कर सकते हैं शेर कर सकते हैं साथी साथ आपका सवाल और फीडबेक आप वीडियो के कमेंट सेक्शन में मुझे बता सकते हैं तो सबसे पहले बता दूँ Neuralink ने एक चिप की announcement बहुत पहले की थी तक्रीबन दो साल से इसके बारे में बात हो रही है यह एक brain implant है जो की एक तरीके से interface का का काम करेगा between machine and humans in future यानि कि इस चिप को skull में particularly इस चिप की अगर मैं बात करूँ तो यह चिप का intent यह है कि यह brain में इसको implant किया जाएगा skull के उपर यह चिप लगाई जाएगी और इसका demo 18 महीने पहले Elon Musk ने भी किया था एक बंदर ping pong खेल रहा है अपनी screen पर देख सकते हैं यह brain से इस game को control कर रहा है और साथी साथ demo भी दिखाया किस तरीके से implant होगा और क्या इस चिप की details भी दी charging वगएरा battery capacity यह सारी बाते भी उन्होंने एक तरीके से show and tell event में बताई तो जो सबसे बड़ा एक तरीके से जिसे कहीं कि show off था आया यह यह show and tell event का जो सबसे बड़ा जिसका लोग वेट कर रहे थे कि आखिर क्या वो दिखाने वाले है तो सबसे जो important चीज वहां पर उन्होंने दिखाया कि किस तरीके से जो मंकी जो पहले सिर्फ जॉयस्टिक पर काम कर रहा था वो अब अपने brain से एक तरीके से screen पर cursor को follow कर सकता है यानि कि keyboard पर जिस भी key पर उसे direct कर रहे थे highlight कर रहे थे वो अपने brain से उस key को tap कर पा रहा था virtual keyboard पर इसके लिए definitely software picture में रहेगा ऐसा नहीं है कि कोई software नहीं रहेगा तो software भी Neuralink का अपना है कि किस तरीके से वो जो brain implant है उसके थुरू ये monkey आप देख सकते हैं अपनी screen पर उन्होंने दिखाया भी है कि monkey के जो chip है वो brain से एक तरीके से readings भी आप देख सकते हैं screen पर जो matrix की तरह आपको matrix style में दिखनी है वो दिखाई हैं और किस तरीके से सिर्फ अपने brain के through ये monkey जो है wirelessly जो virtual keyboard है screen पर उसको access कर पा रहा है और इसका benefit क्या होगा आने वाले समय में जो लोग अपने limbs या हाथ use नहीं कर सकते किसी बिमारी की वज़े से या spinal cord injury की वज़े से आप सोची अगर उनके brain में ये chip होगी तो वो अपने mobile phones को, computers को या अपने आसपास की devices को इसी तरीके से operate कर पाएंगे और in fact Elon Musk ने announce भी किया है कि FDA को यानि कि जो American regulatory authority है उनको उन्होंने सारे documents वगरा submit कर दी है और company को उम्मीद है अगले 6 महीने में human trial शुरू हो जाएंगे, यानि कि अभी ये सिर्फ pigs पर और monkeys पर ही लोग test कर रहे है आने वाले 6 महीने पर इंसानों में भी trial शुरू हो जाएंगे, पहले company ने although announce किया था कि 2020 में company का target ये है बट अब ये 2023 तक shift हो गया है, बट फिर भी ये काफी important development है और उन्होंने ये भी confirm किया कि ये जो device होगी, ये skin के नीचे रहेगी और बिल्कुल इस level पर रहेगी कि वो बहार से आपको दिखाई नहीं देगी और upgradable होगी, जिस तरीके से आप अपना phone अप्ग्रेड कर सकते ह इन future ये device के latest version आते रहेंगे, तो वो upgradable भी होगे, साथी साथ ये एक rechargeable device है, जो wireless charging को support करेगी, तो एक तरीके से smart watch आप इसको समझ सकते हैं, जैसे आपकी smart watch जो wirelessly charge हो जाती है, ये एक chip है, N1 जिसको नाम दिया गया है, ये brain में implant कर दी जाएगी, पंद्रह मिनट से लेकर क जैसे डेट घंटे तक की surgery का time अभी Neuralink की तरफ से announce किया गया, पंद्रह मिनट नीडलिंग वर्क के लिए है, और आप देख सकते हैं कि एक बड़ी वो implant होने के पाद जैसे बंदर को ये लगी हुई है, तो इसके skull पर आपको अलग से ऐसा कुछ नहीं दिख रहा हो, और य अनोंने company ने बिल्कुल clearly identify किया कि सबसे पहले वो क्या target करें, तो सबसे पहले Elon Musk का target है कि वो जो visually impaired है, यानि कि जो लोग देख नहीं पाते हैं, जो by birth blind है, जिनको जन्म से जो लोग नहीं देख पा रहे हैं, ऐसे लोग भी इस chip का इस्तमाल करके देख पाएंगे, वो भी high resolution जो imagery रहोगी या वीडियो से रहेंगे, वो देख पाएंगे Neuralink की N1 chip से company का पहला target वो है, और दूसरा target company का है near future में ही इसको अचीव करने का, जिसके उपर human trials होंगे, जिन लोगों को spinal cord injury है, जो movement जिनकी restricted है, ऐसे लोग इसका इस्तमाल करके, Neuralink N1 chip का इस्तमाल करके, devices क यूज कर पाएं, या in fact, Elon Musk ने यहां तक claim किया है, कि वो इनसानों से जो बिल्कुल ठीक है, जिनको कोई injury नहीं है, उनसे बहतर devices को, या यूज कहीए computers को, या अपने आसपास की चीज़ों को operate कर पाएंगे, basically, indirectly, वोई कहना चाहा रहे थे, कि ये super human capabilities उन लोगों के पास हो आप specifics बताएं कि किस तरीके से अभी जो near term target है, company के, वो visually impaired और spinal cord injured जो लोग है, उनके लिए वो लोग try कर रहे हैं, आने वाले 6 महिने में company इसको achieve कर लेगी, साथ ही साथ उन्होंने chip की detail भी दी, क्योंकि अब ये prototype version नहीं है, इसको production में लाना चाहते हैं, chip की उन्होंने detail भ wireless है, तो यहाँ पर मैं बता दू, 104 चैनल के साथ, 64 पतले-पतले से बाल जितने पतले threads हैं, जो brain में implant किये जाएंगे, और उसका भी उन्होंने video दिखाया, demo video दिखाया कि किस तरीके से brain में implant हो, और आप देख सकते हैं, अपनी screen पर एक ये wireless charging ring भी उपर यहाँ पर है, और ये skin के अंदर रहेगा, और इसको wirelessly charge किया जासाएगा इस chip को और इसको upgrade भी किया जा सकेगा, brain में implant करने का भी demo यहाँ पर company की तरफ से दिखाया गया, और इस process को maximum कोशिश की गई है कि कम से कम pain हो, best, इसके लिए around भी बहुत सारी उन्होंने technology डवलप करी है, जो detail video में है, जो आप उपर link में देख सकते हैं, जहाँ पर पूरा event दो डाई गंटे का है, और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि किस तरीके से जो यह chip implant होगी, उसका यहाँ पर demo दिखाया गया है, जो machine है, जो robot यह implantation करेगा, वो ऐसे areas mark कर लेगा, जहाँ पर यह 64 पतले-पतले, जो बा इस एक surgery protocol follow करने के बाद इस chip को use किया जाएगा, आप देख सकते हैं, demo video में बहुत अच्छे से दिखाया है, और Neuralink का plan है, Neuralink अपने chip implant clinic in future शुरू कर देगा, यानि कि ऐसा नहीं है कि कोई हर एक hospital में facility होगी, Neuralink के अपना ही clinics होगे, जहाँ पर की N1 chip को implant कराया जा सकेग तो इसके लाव आप उन्होंने बहुत सारी details, specifics बताये, technology enhancement बताये, चाहे वो इस robot की needle हो, या किस तरीके से visually impaired लोगों के लिए वो software पर काम कर रहे हैं, किस resolution का वो look देख पाएंगे, तो बहुत detail में उन्होंने इस पूरे plan को बताया, जो कि आप detail video में देख सकते हैं, मैं उ